Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हमने कर लिया है नाइन्थ क्लास का चैप्टर नंबर थर्टीन और हम चैप्टर नंबर फोर्टीन पर हैं जिसका नाम है भारत की जलवायु। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत की जलवायु किस प्रकार की है? भारत की जो जलवायु है वो किस प्रकार की है? तो हम सभी जानते हैं किस प्रकार की जलवायु है, मानसूनी जलवायु है। कैसी है? मानसूनी जलवायु है भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानसून शब्द किस भाषा से लिया हुआ है? मानसून शब्द जो है वो किस भाषा से है? तो मानसून शब्द जो है अरबी भाषा से लिया हुआ है और किस भाषा से? मौसम भाषा से लिया हुआ, ओ सॉरी, अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया हुआ है। और मौसम का अर्थ क्या होता है? मौसमी हवा या ऋतु। ठीक है, तो ये मानसून शब्द किससे है? अरबी भाषा से है। और मौसम शब्द है जिसको हमने लिया है, जिससे मानसून बना है, है ना। और मौसम का अर्थ क्या होता है? मौसमी हवा या ऋतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जलवायु मुख्यतः किन घटकों पर निर्भर करती है? भारत की जो जलवायु है मुख्यतः किन घटकों पर निर्भर करती है, यानी किन किन से प्रभावित होती है, किन की वजह से वो अलग अलग हो सकती है। तो अक्षांशीय स्थिति, अक्षांश किस अक्षांश पे जो स्थान है वो स्थित है, समुद्र तल से ऊंचाई कितनी ऊंचाई पर है, और समुद्र तल से जो दूरी है उस पर भी निर्भर करती है। पर्वत की स्थिति, दिशा, पर्वतों की स्थिति, मान लीजिए अरावली पर्वत है, अरावली पर्वत दक्षिणी पश्चिम मानसून के कहीं समानांतर पड़ता है तो राजस्थान में सूखा पड़ जाता है क्योंकि वह वर्षा नहीं करवा पाता। उसी तरह हिमालय की जब दिशा की बात करें तो वो सारे जो अरब सागर का मानसून है या बंगाल की खाड़ी का मानसून है उनको रोक कर वो वहाँ पूरे भारत में वर्षा करवाता है, है ना। तो पवनों की दिशा कहाँ से पवनें आ रही हैं, ठीक है, धरातल की बनावट, ये सभी कारक क्या है, ये सभी घटक कैसे हैं जो भारत की जलवायु को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धरातल से कितनी ऊंचाई पर गर्म जेट स्ट्रीम बहती हैं? धरातल से कितनी ऊंचाई पर गर्म जेट स्ट्रीम बहती हैं? जेट स्ट्रीम एक प्रकार की हवाएं हैं जिसके बारे में हम आगे चल के बात करेंगे। ये 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर बहती हैं। कितनी ऊंचाई पे हैं ये? 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय जलवायु परिस्थितियों को सामान्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है? भारतीय जलवायु परिस्थितियों को सामान्यतः कितने भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है? यह भारतीय जलवायु को जो तीन प्रकार हैं इनमें वर्गीकृत किया जाता है, मानसून पूर्व, मानसून काल और मानसून वापसी काल के कालक्रम में। यानी मानसून से पहले का समय, मानसून का समय और मानसून की वापस आने के समय। तो ये सब क्या है, तीन परिस्थितियों में भारतीय जलवायु परिस्थितियों को बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मानसून से पूर्व किस प्रकार का मौसम देखने को मिलता है? भारत में मानसून जो है, मानसून क्या है? मानसून का मतलब है यहाँ पर वर्षा से है। तो मानसून से पहले कौन सी मौसम आता है आपने देखा होगा। तो हम जानते हैं ग्रीष्म ऋतु रहती है उस टाइम, तीव्र गर्मी, तेज आंधियाँ और गर्म हवाएँ जैसे मौसम वहाँ पे देखने को मिलता है। ऐसा ही मौसम देखने को मिलता है ना, तीव्र गर्मी, तेज आंधियाँ और गर्म हवाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानसून पूर्व की स्थिति में उत्तरी भारत में किस प्रकार का वायुदाब निर्मित होता है? मानसून जो पूर्व का जो समय होता है, मानसून से पहले का जो समय होता है, उस स्थिति में उत्तर भारत में किस प्रकार का वायुदाब निर्मित होता है? तो हम जानते हैं निम्न वायुदाब वहाँ बनता है। निम्न वायुदाब क्यों बनता है? क्योंकि पवनें गर्म होती हैं, तो ऐसी स्थिति में पवनें उठ जाती हैं, तो वहाँ पर निम्न वायुदाब निर्मित होने लगता है। पवनें तीव्र वेग से समुद्र से स्थल की ओर आती हैं। ऐसे क्यों आएँगी? क्योंकि आपका जो थल स्थलीय भाग होगा वहाँ पे निम्न वायुदाब होगा, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जो समुद्र है वहाँ पे निम्न, इसके कंपैरेटिवली, इसके तुलनात्मक ज़्यादा वायुदाब होने की वजह से जब पवनें कहाँ से आती हैं, उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ आत बहती हैं। तो ऐसी स्थिति में जब यहाँ निम्न वायुदाब निर्मित हो जाएगा तो यहाँ से समुद्र से स्थल की ओर यानी उत्तरी भारत की तरफ पवनें बहने लगेंगी, जो मानसून का कारण बनती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानसून काल यानी वर्षा काल है ना, मानसून काल यानी वर्षा काल में किस दिशा से आने वाली पवनें भारत में वर्षा करती हैं? मानसून काल में किस दिशा से आने वाली पवनें भारत में वर्षा करती हैं? तो कौन सी दिशा है? दक्षिण पश्चिम से आने वाली जो आती हैं, जो वर्षा काल में वर्षा करती हैं। दक्षिण पश्चिम से हवाएँ जो आती हैं, पवनें जो आती हैं, वो क्या करती हैं? भारत में वर्षा करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मानसून काल में आने वाली पवनें किन दो मुख्य शाखाओं में आती हैं? भारत में मानसून काल में आने वाली पवनें किन दो मुख्य शाखाओं में आती हैं? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं अरब सागरीय मानसून और बंगाल की खाड़ी का मानसून, यानी दो साइड से पवनें आती हैं, एक अरब सागर से और एक बंगाल की खाड़ी से। और अरब सागर से आने वाली जो पवनें होती हैं उसको अरब सागरीय मानसून कहा जाता है और बंगाल की खाड़ी की तरफ से बंगाल की खाड़ी का मानसून कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानसून वापसी काल किस ऋतु से संबंधित है? मानसून वापसी काल है वो किस ऋतु से संबंधित है? कौन सी ऋतु होती है उस वक्त? शीत ऋतु होती है, है ना। मानसून वापसी काल में कौन सी ऋतु मानी जाती है? शीत ऋतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कितनी ऊंचाई पर सामान्यतः एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है? ये क्वेश्चन मैंने आपसे पहले भी पूछा हुआ है, आपको निश्चित रूप से पता होगा कितनी ऊंचाई पर सामान्यतः एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है। जब हम धरती से अब ऊपर की तरफ बढ़ते हैं आसमान की तरफ, तो हम एक निश्चित दूरी पर जाके एक सेंटीग्रेड टेम्परेचर कम होने लगता है। तो हर उतनी दूरी करने पर औसतन इतना टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड कम होता चला जाता है। तो कौन कितनी दूरी होती है वो? वो 165 मीटर होती है। हर 165 मीटर पर लगभग एक सेंटीग्रेड टेम्परेचर कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के पश्चिमी तटीय क्षेत्र में वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? भारत के जो पश्चिमी तटीय क्षेत्र हैं उसमें वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? इन क्वेश्चंस को हम पहले भी देख चुके हैं, 200 सेंटीमीटर लगभग ये होता है। भारत का जो पश्चिमी तटीय क्षेत्र है वहां पर कितने है वर्षा है औसत? 200 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के पूर्वी तटीय क्षेत्रों में वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? भारत के जो पूर्वी तटीय क्षेत्र हैं उसमें वर्षा का वार्षिक औसत कितना है? तो वार्षिक औसत जो है वो 100 से 200 सेंटीमीटर तक है। 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा यहाँ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अक्षांश का तापमान से क्या संबंध है? अक्षांश का तापमान से क्या संबंध है? क्या अक्षांश स्थिति का अक्षांश अगर चेंज हो जाते हैं, मान लीजिए एक स्थान इस अक्षांश पर, एक स्थान इस अक्षांश पर है, तो क्या उसमें अक्षांश की वजह से कोई टेम्परेचर में कोई डिफरेंस आएगा? हाँ आएगा। क्या अक्षांश जैसे जैसे बढ़ता जाता है टेम्परेचर कम होता जाता है, और ऐसी स्थिति में अक्षांश जैसे बढ़ेगा वैसे ही टेम्परेचर कम होता चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में दक्षिणी पश्चिमी मानसून से कम वर्षा होने का कारण है। प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में दक्षिणी पश्चिमी जो मानसून होता है उससे कम वर्षा होने का कारण क्या है? तो उसका कारण देखिए, वृष्टि छाया क्षेत्र में होने के कारण। वृष्टि छाया क्षेत्र में होने के कारण का अर्थ क्या है? वृष्टि छाया क्षेत्र है क्या? वृष्टि छाया क्षेत्र आप जानते हैं, जब एक पहाड़ है मान लीजिए कहीं पर और पवनें आ रही हैं, तो पवनें क्या है जो उस पर्वत से टकराएंगी और उस क्षेत्र में वर्षा कर देंगी, लेकिन जिस साइड से पवनें आ रही हैं वहीं से तो टकराएंगी, उसके पीछे वाले हिस्से में क्या होगा? उसके पीछे वाले हिस्से में उतनी वर्षा नहीं हो पाएगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है? ऐसी स्थिति में जो पीछे वाला क्षेत्र होता है पर्वत के, जहाँ वर्षा कम होती है, उसको वृष्टि छाया क्षेत्र कहते हैं। ये हम छोटी क्लासेज में पढ़ा भी है हमने इस चीज को। तो प्रायद्वीपीय पठार भी ऐसी स्थिति उसके ऊपर बनती है, तो इस वजह से ये वृष्टि छाया क्षेत्र में होने के कारण यहाँ पर दक्षिणी पश्चिमी मानसून से कम वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली क्षेत्र द्वारा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से वर्षा न होने का कारण है। अरावली जो क्षेत्र है उसके द्वारा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से जो वर्षा आती है उसका ना होने के कारण क्यों नहीं होती है राजस्थान में इतनी वर्षा? तो क्योंकि अरावली क्षेत्र की वजह से क्यों नहीं होती है? तो उसका कारण है अरावली पर्वतमाला की जो स्थिति है वो दक्षिणी पश्चिमी जो मानसूनी पवनें हैं उनके समानांतर होती है, और जब समानांतर होगी तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, वो पवनों को रोक नहीं पाएगी, वो पवनों पे बाधा नहीं कर पाएगी। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, पवनें के नहीं रुकेंगी, जो उनके साथ जो बादल आते हैं उनके साथ जो आर्द्र वायु आती है उसको नहीं रुकने की वजह से वो वर्षा नहीं कर पाता है। तो इसी वजह से हमारे राजस्थान का शुष्क स्थल होने का कारण क्या है, क्योंकि अरावली पर्वतमाला जो है वो हमारे मानसूनी पवनों के समानांतर स्थिति में है, इस वजह से यहाँ पर वर्षा नहीं हो पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय की स्थिति से किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है? हिमालय की जो स्थिति है वो जिस प्रकार स्थित है उससे किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है? मान लीजिए हिमालय नहीं होता तो कौन सी ठंडी पवनें हमारे भारत को परेशान करती या फिर भारत को आ, मौसम ही परिवर्तित कर देती, तो वो है साइबेरिया की ठंडी हवाएँ। साइबेरिया की जो हवाएँ हैं वो हिमालय के आ, उनके विपरीत दिशा में खड़े होने की वजह से आती है। अगर मान लीजिए हिमालय समानांतर होता या नहीं होता तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, साइबेरिया के जो ठंडी हवाएँ हों वो भारत में भी आती और यहाँ पर बर्फ ही बर्फ जम जाती, तो वो उससे भी हमारी रक्षा करता है। और यहाँ पर जो मानसून बन रहा है उसका बहुत मेजर जो कारण है वो हिमालय की स्थिति है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसूनी पवनें कहाँ से आती हैं? भारत में जो ग्रीष्मकालीन मानसूनी पवनें हैं वो कहाँ से आती हैं? तो हम जानते हैं हिंद महासागर से आती हैं। हिंद महासागर से जो आती हैं, और ऐस जब मानसूनी पवनें हिंद महासागर से आएंगी तो कैसी होंगी? उष्ण भी होंगी और आर्द्र भी होंगी। जहाँ से पवनें आती हैं वो अपना प्रभाव जरूर साथ लेकर आती हैं, तो इसी वजह से वो उष्ण और आर्द्र होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में शरदकालीन मानसूनी पवनें किस प्रकार की होती हैं? शरदकालीन मानसूनी पवनें किस प्रकार की होंगी भारत में? देखिए शरदकालीन पवनें क्या होती हैं, मानसूनी पवनें वापस से शीत क्षेत्रों से लौट रही होती हैं। तो शीत क्षेत्र कैसा होता है? शुष्क भी होता है और ठंडा भी होता है। तो वहां से आने वाली पवनें भी कैसी होंगी? शीत और शुष्क होंगी। शीत क्षेत्रों से लौटने के कारण शीत और शुष्क पवनें आती हैं शरदकालीन मानसून में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जलवायु परिस्थितियों को कौन सी ऋतुओं में बांटा गया है? भारत की जो जलवायु परिस्थितियां हैं कौन सी ऋतुओं में बांटा गया है, इसमें दो बातें हैं, मौसम विभाग के अनुसार या फिर साहित्य के अनुसार, भारतीय साहित्य के अनुसार। यहाँ पर एक्चुअल में जो आ, हमारा मौसम विभाग होता है, भारतीय मौसम विभाग, वो कहता है कि यहाँ चार ही ऋतुएं हैं, लेकिन जब साहित्य, भारतीय साहित्य की बात करते हैं तो हमें छह ऋतुओं के बारे में जानकारी मिलती है। तो चलिए पहले मौसम विभाग के अनुसार कितनी ऋतु हैं, तो वो है चार, जो कि हैं शीत, ग्रीष्म, वर्षा और शरद ऋतु। शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शरद ऋतु, ये चार ऋतुएं हैं जो भारतीय मौसम विभाग के अनुसार बताई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में शीत ऋतु किस माह से संबंधित है? शीत ऋतु कब होती है? तो हम जानते हैं दिसंबर से फरवरी तक का जो समय होता है वो शीत ऋतु का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में ग्रीष्म ऋतु किस माह से संबंधित है? ग्रीष्म ऋतु कब होती है? मार्च से मध्य जून तक, मार्च से मध्य जून तक ग्रीष्म ऋतु होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वर्षा ऋतु किस माह से संबंधित है? भारत में जो वर्षा ऋतु है वो किस माह से संबंधित है? मध्य जून से मध्य सितंबर तक जो वर्षा क्षेत्र टाइम होता है उसमें वर्षा का टाइमिंग होता है, वो वर्षा ऋतु का समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में शरद ऋतु किस माह से संबंधित है? भारत में जो शरद ऋतु है वो किस माह से संबंधित है? तो भारत में जो शरद ऋतु है वो मध्य सितंबर से दिसंबर तक होती है। मध्य सितंबर से दिसंबर तक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जलवायु परिस्थितियों को कौन सी ऋतु में बांटा गया है? भारतीय साहित्यानुसार भारत की जो जलवायु है उसकी परिस्थितियों को जब हमने विभाग, मौसम विभाग के अनुसार पढ़ा था तो चार ऋतुएं थी, लेकिन जब साहित्य के अनुसार पढ़ते हैं तो यहाँ पर छह ऋतुएं होती हैं। और कौन कौन सी होती हैं? वसंत ऋतु जो चैत्र और वैशाख में होती है, दूसरी है ग्रीष्म और जो ऋतु ये ज्येष्ठ और आषाढ़ में होती है, तीसरी है वर्षा ऋतु जो श्रावण और भाद्रपद में होती है, तीसरी चौथी है शरद ऋतु जो अश्विन और कार्तिक में होती है, है ना। शीत ऋतु कब है? मार्गशीर्ष और पौष में। और आपकी हेमंत ऋतु जो है वो माघ और फाल्गुन में होती है। तो देखिए आपके पास ये जो हिंदी के मास हैं उनके अनुसार इन ऋतुओं का विवरण साहित्य में मिलता है और उन्हीं के सहित आपको ये बुक में भी दिया गया है। तो आपको माह और आपको ऋतुएं दोनों ही साथ याद करना जरूरी है। तो आपको याद होना चाहिए वसंत ऋतु चैत्र और वैशाख में, ग्रीष्म ज्येष्ठ और आषाढ़ में, वर्षा श्रावण और भाद्रपद में, शरद ऋतु अश्विन और कार्तिक में, शीत ऋतु मार्गशीर्ष से पौष में और हेमंत ऋतु माघ से फाल्गुन में होती है। तो इसी के साथ आपका इस वीडियो को मैं करता हूं समाप्त, क्योंकि ये वीडियो भी काफ़ी लंबा होने वाला है। तो निश्चित रूप से हम इसके दो पार्ट और बनेंगे, जिसमें हम इसमें हमने भारत की जो ऋतुएं हैं उनके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल देखेंगे और फिर राजस्थान के बारे में हम इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो इसके साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो चलिए मिलते हैं इसी के सेकंड पार्ट के साथ। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।